नमस्कार दोस्तों NR STUDY में आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि अभी हाल ही में हाईकोर्ट के द्वारा लेवल फर्स्ट के अंदर बीएड धारी को शामिल किया गया है, तो सभी क्वेश्चन कर रहे थे कि किस प्रकार फार्म भरा जाएगा और किस प्रकार रीट का क्या दोबारा फार्म भरा जाएगा या उसी के अंदर संशोधन होगा। तो उसकी भी आपके सामने जो विज्ञप्ति है वो आ चुकी है। तो देखते हैं कि किस प्रकार ये विज्ञप्ति है और किस प्रकार आपको वापस फार्म भरना है। तो ध्यान दीजिएगा, हम बात करने वाले हैं हम राजस्थान अध्यापक पात्रता परीक्षा रीट 2021। तो ये आपके विज्ञप्ति आ रखी है, तो देखिएगा। देखो, माननीय उच्च न्यायालय जोधपुर द्वारा पारित आदेश 5 फरवरी 2021 की अनुपालना में रीट 2021 के आवेदन प्राप्ति की तिथि 9 फरवरी 2021 तक बढ़ाई गई है। ठीक है, तो 9 फरवरी 2021 तक आपके फार्म भरे जाएंगे रीट के। अभ्यर्थी दिनांक 19 फरवरी 2021 तक ऑनलाइन शुल्क जमा करा सकेंगे तथा ऑनलाइन आवेदन पत्र दिनांक 20 फरवरी 2021 तक भरे जाएंगे। तो ये ध्यान रखिएगा, पिछली बार भी ये कंफ्यूजन था कि 8 फरवरी तक फार्म भरे जाने थे और चार तारीख, चार तारीख तक की जो थी वो आपके रजिस्ट्रेशन की शुल्क की फीस थी। ठीक है, तो वो आप कंफ्यूजन में ना रहे। 19 फरवरी 2021 तक आपका ऑनलाइन शुल्क जमा होगा और 20 फरवरी 2021 तक आपके ऑनलाइन आवेदन लिए जाएंगे, ऑनलाइन आवेदन भरे जाएंगे। तो ये कंफ्यूजन बिल्कुल ना रहे। चलो आगे बात करते हैं हम। देखो, पुनः आवेदनकर्ता के लिए स्पष्ट जो निर्देश हैं वो ध्यान से सुन लीजिएगा, एक एक निर्देश आराम से पढ़े और सुने। देखिएगा, दिनांक 4 फरवरी 2021 तक फीस जमा करा चुके जो परीक्षार्थी है वो 8 फरवरी 2021 तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। जिन्होंने, ध्यान दीजिएगा कि जिन्होंने 4 फरवरी 2021 तक जो फीस जमा करा चुके हैं वो दिनांक 8 फरवरी 2021 तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। ऐसे अभ्यर्थी जो बीएड और एनआईओएस से या हम कह सकते हैं कि डीएलएड योग, जो योग्यताधारी है वो लेवल फर्स्ट के लिए दिनांक 9 फरवरी 2021 से लेकर 19 फरवरी 2021 तक आवेदन कर सकेंगे। जिन बीएड योग्यताधारी अभ्यर्थियों द्वारा लेवल सेकंड के लिए आवेदन किया जा चुका है, ऐसे अभ्यर्थी शुल्क की अंतर्राशि यानी दो सौ रुपये जमा कराकर अपना पंजीकरण दोनों लेवल में या संशोधन कर सकते हैं। तो दोबारा फार्म नहीं भरा जाएगा, केवल और केवल उसके अंदर संशोधन होगा, दो सौ रुपये और लगेंगे। आवेदन से वंचित रहे सभी अभ्यर्थी भी 9 फरवरी से लेकर 20 फरवरी 2021 तक ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। सभी को सूचित किया जाता है कि आवेदन की तिथि इसके पश्चात नहीं बढ़ाई जाएगी। तो ध्यान दीजिएगा, 19 फरवरी से पहले फार्म भर ले, क्योंकि 19 फरवरी आपकी लास्ट डेट, डेट है जो कि शुल्क जमा करवाने की है। तो कोई भी पीछे ना रहे, क्योंकि इसके बाद किसी भी प्रकार की कोई डेट नहीं बढ़ाई जाएगी।
उपरोक्त सभी आवेदनकर्ता आवेदन में रही त्रुटियों में आंशिक संशोधन दिनांक 22 फरवरी 2021 से लेकर 25 फरवरी 2021 तक ऑनलाइन कर सकते हैं। अगर आपके फॉर्म में किसी भी प्रकार की कोई त्रुटि रह गई है तो वो त्रुटि आप 22 फरवरी से लेकर 25 फरवरी 2021 तक आप ऑनलाइन कर सकते हैं। जहाँ तक हो आप किसी भी प्रकार की कोई भी त्रुटि ना करें, क्योंकि आपकी छोटी सी त्रुटि आगे भारी पड़ सकती है। तो समस्त जानकारी आपको दे दी गई है। तो अगर आपको अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं। धन्यवाद दोस्तों।